31 जुलाई 2019 को मोटर व्हीकल संशोधन बिल राज्यसभा में पास हो गया। सड़क हादसों में बढ़ोतरी के चलते होने वाली मौतों की वजह से सड़क सुरक्षा के मौजूदा कानूनों में बदलाव करना जरूरी था। इस कानून में बदलाव विधेयक में सड़क दुर्घटनाओं को कम करने के मकसद से काफ़ी कठोर प्रावधान रखे गए हैं, जैसे किशोर नाबालिगों द्वारा वाहन चलाना, बिना लाइसेंस खतरनाक ढंग से वाहन चलाना, शराब पीकर गाड़ी चलाना, निर्धारित सीमा से तेज गाड़ी चलाना और निर्धारित मानकों से अधिक लोगों को बिठाकर अथवा अधिक माल लाद कर गाड़ी चलाने जैसे नियमों के उल्लंघन पर कड़े जुर्माने का प्रावधान किया गया है। इसमें एम्बुलेंस जैसे आपातकालीन वाहनों को रास्ता नहीं देने पर भी जुर्माने का प्रस्ताव किया गया है। चलिए अब आपको बताते हैं व्हीकल संशोधन बिल में नियमों के उल्लंघन पर जुर्माना बढ़ाकर कितना किया गया। रेसिंग लगाने पर पहले जुर्माना था पाँच सौ रुपये, अब बदलाव के बाद हुआ पाँच हज़ार। सीट बेल्ट न लगाने पर अब सौ रुपये की जगह देने होंगे एक हज़ार रुपये। हेलमेट न पहनने पर देना होगा एक हज़ार रुपया, पहले था सौ रुपया। इंश्योरेंस न होने पर एक हज़ार से जुर्माना हुआ दो हज़ार। यदि किसी चालक के पास ड्राइविंग लाइसेंस नहीं होगा तो उसे पाँच सौ की जगह अब देना होगा पाँच हज़ार रुपया। शराब पीकर ड्राइव करने पर पहले दो हज़ार था जुर्माना, अब हुआ दस हज़ार। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं अर्थ प्रकाश संवाददाता मनदीप गौतम ने मोटर व्हीकल संशोधन बिल पर चंडीगढ़ में युवाओं से क्या प्रतिक्रिया ली।
मैं तो कलकत्ते से आया हूँ, लेकिन जहाँ तक मैं चंडीगढ़ की बात करता हूँ या पूरे देश में सड़क नियमों को लेकर जो कानून और प्रावधान किए गए हैं वो अपने आप में काफ़ी नहीं है, क्योंकि जब तक सड़क पर ट्रैफिक पुलिस चौकन्ना नहीं रहेंगे और ट्रैफिक पुलिस वाले ध्यान नहीं देंगे तो वो चालान कैसे काटेंगे। और जो गाड़ियों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है, मेरा सरकार से ही कहना है कि कानून के प्रावधानों से कुछ नहीं होगा, जब तक आप गाड़ियों की संख्या पर अंकुश नहीं लगाएंगे तब तक घटना दुर्घटनाएं लगती रहेंगी। जहाँ तक नियमों के उल्लंघन का सवाल है तो वो आए दिन हमारे देश में कहीं ना कहीं चलता रहता है। लेकिन जब तक
तो इस पे ही तो कंट्रोल लगाने के लिए सरकार द्वारा ये नियमों ये नियम लगाए गए हैं और ये प्रावधान लाया गया है कि जो एक लोगों में डर है, कहीं ना कहीं वो सज़ा को लेकर, कहीं ना कहीं वो पैसों को लेकर एक डर बैठेगा ताकि वो नियम की उल्लंघना ना करें। तो ये उस फैसला आपको कैसा लगा?
सर, ये फैसला अपने आप में उतना मुझे ठीक ही लगा, लेकिन अपने आप में ये पूरी तरह से संपूर्ण नहीं है, क्योंकि जब तक आप कानून को अमली जामा पहनाने के लिए उसे कार्यकारिणी तौर पर नहीं लागू करते हैं।
नहीं, कहीं ना कहीं तो हम भी जिम्मेवार हैं कि हम खुद नहीं उस चीज़ को अमल में लाते या उस चीज़ की पालना नहीं करते। इस पर क्या है आपकी राय?
कहने का मतलब वही है ना कि जैसे अगर स्टूडेंट है, जब तक टीचर उसे सही से मतलब एकदम उसके दंडित नहीं करते हैं या टीचर उस पर ध्यान नहीं देते हैं तो कोई स्टूडेंट उसको ऐसे ही लेता है। उसी प्रकार से ट्रैफिक नियमों को लेकर
तो क्या सजेशन देना चाहेंगे कि हमारा
सजेशन मैं यही देना चाहता हूँ कि गाड़ियों की संख्या जिस प्रकार से बढ़ती जा रही है और प्रदूषण पॉल्यूशन का भी मुद्दा बढ़ता जा रहा है। मैं चंडीगढ़ पहले कुछ साल पहले आया था तो चंडीगढ़ अब वो पहली वाला चंडीगढ़ नहीं रह गया। और फ़र्क यही है कि पॉल्यूशन और लोग गाड़ियों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है और आबादी बढ़ती जा रही है और ट्रैफिक भी काफ़ी बढ़ता जा रहा है।
क्या कुछ फ़र्क देखा आपने? इन सबको कंट्रोल में करने के लिए आपके नज़रिए से क्या किया जा सकता है? अगर ट्रैफिक की बात की जाए, जैसे कि देखा जाता है कि सड़कों पर इतना ट्रैफिक है, अगर हम फेस्टिवल की बात करें तो फेस्टिवल में कोई भी व्यक्ति अगर गाड़ी निकालने की सोचता है तो पहले ये सोचता है कि पार्किंग कहाँ करेंगे।
आ, इसके लिए तो हाँ इसके लिए इसके लिए मुझे मेट्रो सबसे ज़्यादा आसान लगता है क्योंकि ट्राई सिटी में अगर आप मेट्रो लेके आते हैं, हर जगह मेट्रो आ रही है तो वो पब्लिक के लिए बहुत ही सुविधाजनक होगा और गाड़ियों पर दबाव भी कम होगी।
तो इस पर संदीप जी, जो ये फैसला लिया गया है, अगर कोई वाहनों के अगर ये जो नियम हैं इनकी उल्लंघना करता है तो उन्हें अधिक जुर्माना हो सकता है या सज़ा हो सकती है। ये फैसला कैसा लगा आपको?
ये फ़ैसला सरकार के माध्यम से बहुत अच्छा है क्योंकि बच्चे आजकल जो माइनर हैं एज हैं वो बिना हेलमेट और बहुत तेज़ व्हीकल चलाते हैं जिसकी वजह से बहुत सारे एक्सीडेंट होते हैं और कुछ बच्चे तो रेड लाइट लाइट क्रॉस करते वक्त ही कुछ वाहनों से अगर टकरा जाएँ तो मतलब एक्सीडेंट का सामना एक्सीडेंट हो सकता है।
तो ये फैसले में आप सहमति रखते हो?
यस।
तो आपको ऐसे कितनी बार देखने को मिला है कि ऐसे कारणों की वजह से कईयों को दुर्घटना का सामना करना पड़ता है?
हाँ बहुत हैं और ये सरकार द्वारा एक अच्छा फ़ैसला है और ये करना भी चाहिए क्योंकि
आप कोई कन्वेंस यूज़ करते हो?
मैं तो अभी नहीं।
अभी नहीं करते। आपकी एज?
मेरी एटीन हो गई है।
एटीन हो गई है।
हाँ नो अभी नहीं बनवाया।
तो आपका कोई अभी लाइसेंस वगैरह कुछ नहीं बना? घर में कोई एक्टिवा वगैरह कुछ नहीं है?
है भाई है भाई दीदी हैं और नहीं मैं नहीं करता।
अच्छा, आप यूज़ नहीं करते? ठीक है। आपका नाम?
रतन सिंह रतन सिंह।
हाँ जी, रतन सिंह जी। रतन सिंह जी, आपके घर में कोई कन्वेंस है जिसे आप यूज़ करते हो?
मैं साइकिल ही चलाता हूँ बस।
साइकिल चलाते हो।
हाँ जी।
तो मतलब आगे फ्यूचर में तो कोई प्लानिंग प्लानिंग होगी कि एक्टिवा चलाई जाए या मोटरसाइकिल खरीद कर चलाई जाए?
जब तक लाइसेंस नहीं बनेगा जब तक नहीं चलाएँगे।
Very good sir, very good. ये एक बहुत अच्छी सोच है। और आप कैसे देखते हो जो हमारी सरकार की तरफ से ये जो प्रावधान लाया गया है, ये जो कदम उठाया गया है कि अगर कोई नियमों की उल्लंघना करता है तो उसे सज़ा होगी और जुर्माना है उसे डबल कर दिया गया है, आपकी राय इस पे क्या है?
बिल्कुल ठीक है।
हम्म,
और क्या नाम है इससे ज़िंदगियाँ बच सकती है और जो हमारे आजकल के युवा में फुकरापंती है वो ख़त्म हो सकती है।
हम्म, हम्म, मतलब कि जो दिखावटीपन है उस पर थोड़ी रोक लगेगी।
दिखा रोक लगेगी हाँ जी। और क्या नाम है हम कुछ समय बचाने के लिए कुछ कर देते हैं रेड क्रॉस कर देते हैं रेड लाइट रेड लाइट क्रॉस कर देते हैं।
उससे हम रुक सकते हैं। अभी थोड़ा हमको सोचना पड़ेगा कि हमारे पास से पैसे खर्च होएँगे, हमारे माँ बाप जो कमाते हैं, हमारी छोटी सी गलती करके उनके पैसे खर्च होएँगे, उससे हम अब बच सकते हैं। हमें
यानी कि अगर ये कहीं ना कहीं देखा जाए इसके कारण हम अपनी सुरक्षा कर सकते हैं, सेफ्टी कर सकते हैं।
सुरक्षा सेफ्टी कर सकते हैं हम अपने हाँ जी।
आपका नाम जी?
रवि।
रवि जी। रवि जी, आपको पता है कि क्या कुछ हुआ है बदलाव? बदलाव के बारे में जानकारी रखते हैं?
थोड़ी बहुत हैगी।
थोड़ी बहुत है, कितनी?
जैसे कि चालान में बढ़ोतरी हो गई है हर जो भी हेलमेट के हो गए लाल बत्ती क्रॉसिंग के हो गई जेबरा क्रॉसिंग के जो गड्डियाँ खड़ी हो जाती हैं बीच में आके काफ़ी सारे हैं।
तो इनमें क्या कितनी अमाउंट बढ़ी है, कुछ आइडिया?
हाफ से ऊपर ही होगी।
मतलब डबल कर दिया गया है। आ, ऐसा कोई प्रावधान जो कि जिसकी सज़ा अपने पेरेंट्स को मिलती हो, ऐसा कुछ सुनने में आया?
हाँ एटीन प्लस होते हैं ना जो नीचे वाले नीचे वाले जो बाइकें चलाते हैं वो व्हीकल चलाते हैं जो भी है उनका अगर पकड़े जाते हैं तो उनके पापा को बुलाया जाता है मम्मी को बुलाया जाता है उनसे उनका लाइसेंस कैंसिल भी हो सकता था शायद से।
नीचे के नीचे के माइनर होते हैं।
यही सब।
तीन महीने के लिए रद्द किया जाएगा और जो कि उसकी सज़ा है वो उनके पेरेंट्स को दी जाएगी। राज्यसभा में मोटर व्हीकल एक्ट में कुछ बड़े बदलाव किए गए हैं। ये एक्ट 1988 में बनाया गया था और अब 31 साल के बाद इसमें कुछ बड़े बदलाव किए गए हैं। यदि कोई व्यक्ति यातायात के नियमों का उल्लंघना करता है तो उसे ऐसा करना भारी पड़ सकता है। अगर कोई व्यक्ति यातायात के नियम तोड़ता है तो उसे अधिक जुर्माना और अधिक सज़ा हो सकती है। अगर हम बात करें भारत की, तो ना जाने कितनी ही दुर्घटनाएं ओवर स्पीड के कारण, शराब पीकर गाड़ी चलाने के कारण या बिना हेलमेट के वाहन चलाने के कारण हो जाती हैं। अब देखना यह है कि इस एक्ट के पास होने के बाद कितना कुछ बदलता है। कैमरामैन अविनाश वर्मा के साथ मैं मनदीप गौतम, अर्थ प्रकाश न्यूज़, चंडीगढ़।
ताज़ा अपडेट्स के लिए Arth Parkash TV को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।